Institute of fine arts, fine arts में ph.d बहुत स्टूडेंट्स करते हैं। फाइन आर्ट एक अलग कोर्स है, साथ में बी डिजाइन बी डैश पर हमने वीडियो बनाई है, हमारे इसी चैनल पर वो वीडियो भी आप देखेंगे मिल जाएगी। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज पर हमने वीडियो बनाई है, राजस्थान में जितनी भी यूनिवर्सिटीज चलती हैं सभी पर। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, दोस्तों जितने भी यूनिवर्सिटी चलती है अपने देश में या किसी भी देश में जो भी कोई यूनिवर्सिटी चलती हो, कोई भी यूनिवर्सिटी अपने कुछ कोर्सेज के लिए फेमस होती है, या यूं कहें कि उस यूनिवर्सिटी के कुछ कोर्सेज बहुत ज्यादा फेमस होते हैं जो उस यूनिवर्सिटी को एक नाम दिलवाते हैं, जो उस यूनिवर्सिटी को पहचान दिलवाते हैं। वैसे तो बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं अपने देश में दोस्तों, हालांकि अपने हिंदुस्तान में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज का मतलब आप ये समझ लीजिए कि अपने हिंदुस्तान में लगभग 1025 से भी ज्यादा यूनिवर्सिटीज चलती हैं। साथ में ही यूनिवर्सिटी के अलावा जो कॉलेजेस हैं, 50,000 से ज्यादा कॉलेजेस चलते हैं हिंदुस्तान में, अलग अलग तरह के कोर्सेज सब चलते हैं। और जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज की बात करें तो 400 प्लस यूनिवर्सिटीज हैं हिंदुस्तान में, और साथ में डीम्ड यूनिवर्सिटी 125 से भी ज्यादा है, स्टेट यूनिवर्सिटीज 440 से भी ज्यादा हैं, और साथ में सेंट्रल यूनिवर्सिटी 50 से भी ज्यादा हैं। इतनी सारी यूनिवर्सिटीज हिंदुस्तान में अभी भी चल रही हैं और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज को अलग अलग तरह की मान्यताएं और अलग तरह के अप्रूवल्स मिलते हैं। किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने से पहले आप कंपेयर करें दूसरी यूनिवर्सिटियों से, यूनिवर्सिटी को पर्सनली विजिट करें, विवेक से काम लें, सिर्फ एडवर्टीजमेंट के हवाले से एडमिशन कभी भी ना लें। आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है, फ्रॉड हो सकता है किसी तरह का, यह भी हो सकता है एडमिशन लेने के बाद आपको पछतावा करना पड़े। जैसे और यूनिवर्सिटीज लिस्टेड हैं यूजीसी की साइट पर, वैसे ही ये यूनिवर्सिटीज भी लिस्टेड होती हैं। तो सिर्फ और सिर्फ इनके एडवर्टीजमेंट्स को देख के, बहुत बड़े कैंपस को देखकर आप ये अनुमान बिल्कुल ना लगाएं कि यूनिवर्सिटी में एजुकेशन भी बहुत अच्छी मिलती होगी। आपको यूनिवर्सिटी पर्सनली विजिट जरूर करना चाहिए। और दोस्तों इन्हीं सबके बीच में एक यूनिवर्सिटी का नाम आता है राजस्थान में, श्री जगदीश प्रसाद झबरमल टिबरेवाला यूनिवर्सिटी। ये यूनिवर्सिटी बहुत फेमस हुई, मतलब मान लीजिए कि ph.d बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एडमिशन लिया इस यूनिवर्सिटी में, और ph.d के नाम पर ही इस यूनिवर्सिटी को ज्यादातर लोग जानते हैं। आप भी अगर स्टूडेंट हैं, स्कॉलर हैं इस यूनिवर्सिटी के, आपने देखा होगा ज्यादातर स्टूडेंट jjtu को ph.d के लिए ही जानते हैं। राजस्थान में हालांकि बहुत सारी यूनिवर्सिटी है दोस्तों, जितनी भी यूनिवर्सिटी चलती है राजस्थान में टोटल 52 प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, उन्हीं में से ये यूनिवर्सिटी भी एक है। jjtu के बारे में आज मैं काफी कुछ बताऊंगा अपने इस वीडियो में। जितने भी सवाल पूछे हैं आप स्टूडेंट्स ने हमसे हमारी पिछली वीडियोस में, और जो रिकमेंडेशन दिया कि हम इस यूनिवर्सिटी पर एक डिटेल वीडियो लेकर आए, तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे यूनिवर्सिटी के अप्रूवल्स के बारे में, क्योंकि आपको ph.d के बारे में तो पता है कि ph.d कराने के लिए यूनिवर्सिटी को अलग से कोई अप्रूवल लेना नहीं होता है। यूनिवर्सिटी के पास कौन कौन से अप्रूवल्स हैं, यूनिवर्सिटी कौन कौन से कोर्सेज चलाती है, यूनिवर्सिटी यूजीसी पर कहां रैंक करती है, मतलब यूजीसी पर कहां आप चेक करेंगे इस यूनिवर्सिटी के बारे में, साथ में यूनिवर्सिटी की लोकेशन क्या है, यूनिवर्सिटी के वीसी साहब कौन है, रजिस्ट्रार साहब कौन है, कैसे आप कॉन्टेक्ट करेंगे इस यूनिवर्सिटी से, ऐसे कई सारे सवाल जो पिछली वीडियोज में आपने हमसे पूछे थे, उन सभी सवालों के जवाब देंगे अपने इस वीडियो के माध्यम से। ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, फिर एक बार आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Counselling India और मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों JJTU हम कहें या फिर हम बोलें श्री जगदीश प्रसाद झाबरमल टिबरेवाला यूनिवर्सिटी, नाम बहुत लंबा है, JJTU के नाम से ये यूनिवर्सिटी फेमस है। यूनिवर्सिटी फेमस एक और चीज के लिए है, वो है PhD। PhD में यूनिवर्सिटी बहुत सारे एडमिशंस लिए हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी यहाँ से रिसर्च कर भी रहे हैं। इस यूनिवर्सिटी के और भी कुछ अलग अलग जगह पे इंस्टीट्यूट्स, मतलब बोले कि एफिलिएट सेंटर्स बने हुए हैं, बट यूनिवर्सिटी जो चलती है वो Jhunjhunu में चलती है। राजस्थान में जगह है ये Jhunjhunu में। वहां जाने के लिए एयरपोर्ट से अगर आप जाएंगे तो दिल्ली पहले आपको जाना पड़ेगा और दिल्ली के बाद 2 से 2.5 घंटे का रास्ता आपको लगेगा। यूनिवर्सिटी पहुंचने के लिए 3 घंटे भी लग सकते हैं। दोस्तों जितने भी यूनिवर्सिटीज जब बनती है ना, तो जो प्रपोजल जाता है उसमें मेंशन होता है कि हम सभी तरह के certificate, diploma, UG PG programmes और PhD जो आप डॉक्टर ऑफ फिलोसफी करते हो उसके लिए कोई खास अप्रूवल की जरूरत पड़ती नहीं है। दोस्तों यूनिवर्सिटी UGC recognise है, UGC पर लिस्ट है यूनिवर्सिटी, तो वो यूनिवर्सिटी PhD करवा सकती है। इसके लिए कोई खास कोई अलग से अप्रूवल नहीं चाहिए होता। बट हाँ, अगर आप PhD law करना चाहते हैं, PhD आप फार्मास्यूटिकल चाहते हैं या PhD nursing करना चाहते हैं, तो इनके लिए जो काउंसिल बॉडीज हैं उससे यूनिवर्सिटी का अप्रूवल का होना बहुत बहुत जरूरी है। अभी मैं आगे आगे आपको बताऊंगा यूनिवर्सिटी के पास अप्रूवल्स भी कौन कौन से हैं, कौन कौन से कोर्सेज में ये यूनिवर्सिटी एडमिशन लेती है। पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, किसी भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं और रेगुलर कोई भी कोर्स आप करना चाहते हैं, यूनिवर्सिटी को विजिट आप जरूर कीजिए। PhD एक अलग सिनेरियो है, बाकी कोर्सेज को करना एक अलग चीज है। यूनिवर्सिटी जाएं, यूनिवर्सिटी कैंपस को विजिट करें, फैकल्टी मेंबर से मिलें, हॉस्टल्स को देखें। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के पास तो दोस्तों हॉस्टल्स है ही नहीं, हॉस्टल के नाम पर सिर्फ बिल्डिंग्स खड़ी हैं, स्टूडेंट्स नहीं है यूनिवर्सिटी के अंदर। तो आप इस यूनिवर्सिटी को विजिट आप जरूर करें, सिर्फ एडवर्टीजमेंट्स को देखकर एडमिशन ना लें। PhD एक अलग तरीका होता है करने का, इसलिए बहुत सारे एडमिशन इजीली हो जाते हैं, मोस्ट डिमांडिंग कोर्स है, बट बाकी कोर्सेज में आप एडमिशन ना लें। मेरी एडवाइस है आप पहले यूनिवर्सिटी को विजिट करें, साथ में प्लेसमेंट भी देखें और बहुत सारी चीजें देखनी होती हैं। और आप इस यूनिवर्सिटी को किस दूसरी यूनिवर्सिटी के साथ कंपेयर करवाना चाहते हैं तो हम एक अलग से वीडियो लेकर आएंगे। फीस पर PhD दूसरी यूनिवर्सिटी की फीस क्या है, इनकी फीस क्या है, इस यूनिवर्सिटी के पास क्या क्या अप्रूवल्स है, दूसरी यूनिवर्सिटी से हम कंपेयर करके एक वीडियो जरूर बनाएंगे। अब बात आती है कि यूनिवर्सिटी के पास कौन कौन से अप्रूवल्स हैं, कौन कौन से कोर्सेज में यूनिवर्सिटी एडमिशन लेती है। दोस्तों यूनिवर्सिटी हालांकि बहुत सारे कोर्सेज में एडमिशन लेती है, जैसे कि इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग, मतलब यूनिवर्सिटी इंजीनियरिंग डिप्लोमा करवाती है, बीटेक करवाती है, एमटेक करवाती है। हालांकि इन तीनों कोर्सेज को करने के लिए AICTE का अप्रूवल चाहिए होता है, बट जितनी भी यूनिवर्सिटीज होती हैं उन्हें AICTE का अप्रूवल नहीं चाहिए, क्योंकि ये अप्रूवल खास करके कॉलेजेस को मैंडेटरीली लेना पड़ता है, बट यूनिवर्सिटीज को लेने की जरूरत नहीं। Institute of commerce and management, BCom कर सकते हैं, एमकॉम कर सकते हैं, मैनेजमेंट कोर्सेज कर सकते हैं। दोस्तों मैं जो बोल रहा हूं कर सकते हैं, यूनिवर्सिटी करवाती है इसलिए बोल रहा हूं कर सकते हैं, हमारी कोई रिकमेंडेशन नहीं है इस यूनिवर्सिटी को। आप एडमिशन लें चाहे ना लें, आप यूनिवर्सिटी को विजिट करें और ढंग से यूनिवर्सिटी की पड़ताल करें तभी एडमिशन लें, ऐसे एडमिशन ना लें। साथ में ही इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, आप यूनिवर्सिटी से BSc करें, MSc कर सकते हैं। इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन, मतलब कि बीएड करने के लिए NCTE का अप्रूवल चाहिए होता है और जिस यूनिवर्सिटी के पास NCTE नहीं है वो यूनिवर्सिटी बीएड नहीं करा सकती। यूनिवर्सिटी एजुकेशन में एडमिशंस लेती है, बीएड करवाती है। इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेजेस, अलग अलग लैंग्वेजेस में पीएचडी आप कर सकते हैं। Institute of law, BCI, Bar Council of India, Jin universities के पास BCI का अप्रूवल नहीं है वो यूनिवर्सिटीज आपको LLB नहीं करवा सकती और LLB करवाते हैं तो वो नल एंड वॉइड होगी, इनवैलिड होगी। आप 3 साल की LLB करें, 5 साल की LLB करें, LLM करें, आप LLM 1 साल का नहीं होता, आप 2 साल का LLM होता है, वो भी आप कर सकते हैं। Institute of Journalism and Mass Communication, BJMC course बोलते हैं, Bachelor in Journalism and Mass Communication, या फिर MJMC भी कोर्स होता है मास्टर्स में, आप वो कर सकते हैं। Institute of Allied Health and Sciences, Institute of Pharmacy, जैसे मैंने आपको बताया फार्मेसी करने के लिए आप बी फार्मेसी कीजिए, डी फार्मेसी कीजिए, एम फार्मेसी कीजिए, आप कुछ भी करेंगे उसके लिए यूनिवर्सिटी के पास फार्मेसी का अप्रूवल होना चाहिए, PCI का अप्रूवल होना चाहिए। दोस्तों, आप कोई भी consultant है, कोई भी आप इंस्टीट्यूट रन करते हैं और आप चाहते हैं टाई अप करना इंडियन यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस से, या फिर ऑनलाइन एजुकेशन में आप काम करना चाहते हैं जैसे ऑनलाइन MBA होता है, या फिर आप चाहते हैं स्टडी अब्रॉड में काम करना, नई नई यूनिवर्सिटीज से टाई अप करना चाहते हैं, तो आप इस एसोसिएशन का सहारा ले सकते हैं, Association of All Educational Institutes and Universities, AAEIU, जिसकी वेबसाइट है www.aaeiu.in। यहां आपको सभी तरह की मदद मिलेंगी और साथ ही अगर कोई भी यूनिवर्सिटी आपको परेशान करती है, कोई कॉलेज परेशान करता है, तो भी आप इस एसोसिएशन की मदद ले सकते हैं। WhatsApp करें इस एसोसिएशन को, वो आप खुद आपको रिप्लाई करेंगे और आपको सब डिटेल्स आपके नंबर पर भेज दी जाएगी। Institute of Fine Arts, fine arts में PhD बहुत स्टूडेंट्स करते हैं। फाइन आर्ट एक अलग कोर्स है, साथ में बी डिजाइन, बी डैश पर हमने वीडियो बनाई है, हमारे इसी चैनल पर वो वीडियो भी आप देखेंगे मिल जाएगी। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज पर हमने वीडियो बनाई है, राजस्थान में जितनी भी यूनिवर्सिटीज चलती हैं सभी पर। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि यूनिवर्सिटी की और डिटेल में वीडियो तो हम जब ही बना पाएंगे जब हम यूनिवर्सिटी को पर्सनली जाकर विजिट करेंगे। यूनिवर्सिटी जाएंगे, फैकल्टी मेंबर्स से मिलेंगे, यूनिवर्सिटी में जो रजिस्ट्रार साहब हैं, वी साहब हैं, उनसे बात करेंगे और पूरा कैंपस आपको दिखाएंगे, साथ में स्टूडेंट्स के इंटरव्यू करेंगे। ऐसी कई सारी चीजें बिना यूनिवर्सिटी जाए आपको बताना पॉसिबल नहीं। फार्मेसी कर रहे हैं आप, यूनिवर्सिटी के पास लैब कितनी है, प्रैक्टिकली यूनिवर्सिटी कितनी एजुकेशन आपको देती है, किस तरह की एजुकेशन देती है, क्योंकि क्वालिटी एजुकेशन लेना आपका अधिकार है। आपको सिर्फ एजुकेशन मिल रही है, डिग्री मिल रही है, किसी काम की नहीं दोस्तों, वो सिर्फ रसीद भर है जो आपने फीस आपने जमा की यूनिवर्सिटी में। ऐसी डिग्री किसी काम की नहीं अगर आपके पास स्किल्ड या फिर हम कहें क्वालिटी एजुकेशन नहीं है। तो साथ में ही Institute of Physical Education, physical education के लिए जो फिजिकल एजुकेशन जैसे बीपीएड आप करते हो, एमपीएड आप करते हो, ये कोर्सेज यूनिवर्सिटी करवाती है। इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट्स मतलब बीए कर सकते हो, एमए कर सकते हो। Institute of Home Science, home science में भी पीएचडी बहुत स्टूडेंट्स करते हैं, ये भी अलग से कोर्स है। हालांकि वो कुछ खास अप्रूवल्स इस यूनिवर्सिटी के पास नहीं है जितने अप्रूवल्स होने चाहिए। जैसे कि यूनिवर्सिटी की अगर हम देखें तो यूनिवर्सिटी दोस्तों अभी की नहीं है, यूनिवर्सिटी काफी पुरानी हो चुकी है अभी देखा जाए इसमें, क्योंकि यूनिवर्सिटी बनी है 2009 में, लगभग 13-14 साल का सफर है इस यूनिवर्सिटी का, बट वो अप्रूवल्स नहीं है क्योंकि बहुत सारे अप्रूवल्स इस यूनिवर्सिटी के पास हालांकि हो सकते थे, बट अभी यूनिवर्सिटी के पास वो अप्रूवल्स नहीं है। तो ये कुछ कोर्सेज हैं जो करवाती है। अप्रूवल्स की बात करें, यूनिवर्सिटी कोर्सेज करवाती है तो अप्रूवल्स भी होंगे, बिना अप्रूवल के तो यूनिवर्सिटी कोर्सेज नहीं करा सकती और ऐसा करवाती है तो प्रॉब्लमेटिक चीज है। 2022 के प्रोस्पेक्टस के साथ, 23 के प्रोस्पेक्टस के साथ अगली बहुत सारी वीडियोज आपके लेकर आएंगे और डिटेल में किसी वीडियो में बात करेंगे यूनिवर्सिटी के और अप्रूवल्स के बारे में, कोर्सेज के बारे में डिटेल में बताएंगे। आप इस यूनिवर्सिटी के बारे में क्या जानना चाहते हैं, किस कोर्स के बारे में जानना चाहते हैं या फिर किस अप्रूवल के बारे में जानना चाहते हैं, इस यूनिवर्सिटी को दूसरी किस यूनिवर्सिटी से आप कंपेयर करना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में अपने सवालों को पूछें। 10 में से कितने नंबर देंगे इस यूनिवर्सिटी को, अपनी रैंकिंग दें ताकि और भी स्टूडेंट्स तक ये इंफॉर्मेशन पहुंच सके। यूनिवर्सिटी के जो चेयरपर्सन है डॉक्टर विनोद टिबरेवाला और जो प्रेसिडेंट है बालकृष्ण टिबरेवाला, उन दोनों की भी डिटेल्स यहाँ पे कुछ मेंशन है, आप देख सकते हैं। अगला वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं हमें आप जरूर बताएं, किस यूनिवर्सिटी पर चाहते हैं जरूर बताएं, हम उस पर एक वीडियो लेकर आएंगे। आपके डाउट्स को पूरी तरह से क्लियर करने की कोशिश हम जरूर करेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह के एजुकेशनल वीडियोस हम आपके लेकर आ सकें और हमें और मोटिवेशन मिल सके अलग अलग यूनिवर्सिटीज पर वीडियो बनाने का और आपके सभी डाउट्स को क्लियर करने का। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।